Hello guys, good evening. Guys, दो इम्पॉर्टेंट और बहुत ही क्रिटिकल या फिर यूँ बोलें कि सैड न्यूज़ है। दोनों एसएससी से रिलेटेड है, एक एसएससी सीपीओ से है और एक एक एसएससी सीएचएसएल से है। तो अभी अभी जस्ट जब मैंने देखा तो अभी अभी एसएससी सीएचएसएल की वैकेंसी पूरी डिटेल्स 2022 की सीएचएसएल की सीएचएसएल 2022 की टोटल वैकेंसी अनाउंस कर दी गई है। तो उसमें आप जब देखेंगे, ये हमारी जो फाइनल वैकेंसी, आप ये पूरी पीडीएफ है, आप पीडीएफ देख लेना वेबसाइट से डाउनलोड करके। हालांकि मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कौन से में कितना कितना वैकेंसी, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। लेकिन एक बहुत ही सैड न्यूज़ है इसमें कि वैकेंसी अब जो है कम कर दी गई है। यदि आप यहाँ देखेंगे, हम्म, यहाँ देखेंगे तो टोटल वैकेंसी है थ्री टू फोर टू, जो कि पहले कितनी थी, पहले थी हमारी फोर फाइव टू टू। तो यहाँ से डिक्रीज लगभग पंद्रह सौ नहीं, लगभग बारह सौ वैकेंसी का यहाँ पे डिक्रीज देखने को मिल रहा है। तो ये कहीं से भी आ, मतलब गुड न्यूज़ तो बोल ही नहीं सकते इसको। हम्म, ये आपका एक बहुत बड़ा शॉक्ड है जो जिन्होंने सी एच एस एल मेंस दिया था। हालांकि मैं नहीं दे पाया था, आपको बताया था कि मेरा सीपीओ का रीमेडिकल था भाई, छब्बीस को, छब्बीस को इसका मेंस था, तो मैं नहीं दे पाया था। लेकिन उन बच्चों के लिए ये बहुत सैड न्यूज़ है जिनकी सी एच एस एल में उन्होंने आ, मतलब बाउंड्री पे थे, तो उन्हें लग रहा था कि अब हमारा फाइनल सिलेक्शन मतलब हो जाएगा, लेकिन उसके लिए बहुत ही सैड न्यूज़ है क्योंकि three three two four two vacancy कर दिया गया है। तो एक तो ये थी सैड न्यूज़, और दूसरा जो मैं न्यूज़ बताने वाला हूँ एसएससी सीपीओ का, वो चीज़ जो मैं बताऊँ आपको उसके बारे में थोड़ा सा मैं बताऊँ तो अभी वो बहुत को वो भी शौक देगा, जो क्या है एसएससी सीपीओ का जो हम जहाँ से मुझे इन्फॉर्मेशन पता प्राप्त हुई है कि कितने लड़के फिट हुए हैं, ये डाटा जो मैं आपको बताऊंगा ये आपको कहीं ना कहीं ज़रूर शॉक देगा। तो मैं एक बार फिर से अपना नया टैब खोलता हूँ और ये, ये डाटा भी सबको शॉक करने वाला है कि SSC CPO, SSC CPO दो हज़ार बाईस का जो फाइनल अलाउ बच्चे मेडिकल और प्लस डीबी में फिट होके गए हैं, उनका रिजल्ट जो है एसएससी नोडल ऑफिसर को प्राप्त हो चुका है। तो वो बच्चे का डाटा है दस हज़ार छः सौ के आसपास, यानी छः सौ के प्लस ही हैं, दो तीन प्लस ही होंगे, कम नहीं होंगे, तो दस हज़ार छः सौ के आसपास। लेकिन इस बच इस डाटे से बहुत को ऐसा लग रहा था कि ये दस हज़ार छः सौ मतलब बच्चे हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब कि इफेक्टिव होगा। तो यदि आप इससे यदि आप इसको मिलाएंगे ना, पिछले बार पिछले बार का यदि हम बात करें तो पैंतालीस सौ कुछ बच्चे को, सैंतालीस सौ कुछ बच्चे को बुलाया गया था हम लोग के टाइम में, और उसमें से हमारे तीन हज़ार के समथिंग बच्चे मतलब फिट हुए थे। इसमें से अब्सेंट ही, इसमें से जो फिट हुए थे ना, मतलब अब्सेंट ही लगभग बारह सौ हो गए थे, फीमेल मेल दोनों मिला के, और तीन सौ चौवन के आसपास अनफिट किए गए थे। तो आप जब देखेंगे कि प्रेजेंट के बाद अनफिट का रेशियो कम रहता है, तो इससे घबराना नहीं है। लेकिन हाँ, ये बात तय है कि जिनको लगता था कि वैकेंसी ज़्यादा है इस बार और कटअप कम जाएगी तो उसके लिए कहीं ना कहीं ये शॉकिंग न्यूज़ हो गई। और इस बार मैं भी बता दे रहा हूँ कि सबकी कटअप सबकी कटअप प्रिडिक्शन जो है ना प्रिडिक्शन जो है ना, सबकी खत्म होने वाली है, सबकी गलत होने वाली है। यहाँ तक कि मेरा भी गलत लग रहा है कि अब गलत हो जाएगा, क्योंकि मैंने भी नहीं सोचा था कि इतने बच्चे मतलब आपके MEDICAL FIT कर दिए जाएंगे। और इसका दो ही तीन रीजन है। एक तो एक तो इस बार जो मुझे नहीं लगता था कि सीपीओ में मेडिकल में इतने पैसे वैसे चलते हैं, तो बहुत दो तीन जगह से तो न्यूज़ मिल रही है कि पैसे चले हैं, हम्म, पैसे चले हैं मेडिकल में। ये चीज़ यूट्यूब पे बताना नहीं चाहिए, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि पैसे चले हैं मेडिकल में। और हर एक बार देखो, पिछले बार यदि आप देखोगे ना तो ओवरऑल की यदि बात करोगे, जो जैसे कि सैंतालीस सौ कुछ बच्चे को बुलाया गया, उसका लगभग तिरसठ परसेंट बच्चे यहाँ पे, मतलब ओवरऑल तीन हज़ार की समथिंग बुलाया गया था, तो लगभग तिरसठ परसेंट बच्चे मतलब कि अब्सेंट और अनफिट छोड़ दिया जाए तो हमारे तिरसठ परसेंट बच्चे थे। लेकिन इस बार का डाटा जो है ना आपको शॉकिंग करने वाला है कि हमें चौदह हज़ार दो सौ सत्तर स्टूडेंट थे, उसमें से दस हज़ार छः सौ बच्चे आ गए हैं। और यदि आप इसका परसेंटेज निकालोगे तो ये लगभग बहत्तर तिहत्तर परसेंट के आसपास आएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दस परसेंट का जो अंतर आ रहा है ना, तो ये दस परसेंट कटअप को भी प्लस करके ले जाएगा, ठीक है। तो दस परसेंट प्लस करके ले जाएगा। बहुत बच्चे बोलेंगे वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, लेकिन बच्चे भी ज़्यादा हो गए, प्रेजेंट क्या बोलते हैं, फिट का रेशियो ज़्यादा हो गया। तो फिट का रेशियो ज़्यादा होने से क्या होगा बच्चे, फिट हो, फिट का रेशियो ज़्यादा हो गया, ठीक है, मानते हैं वैकेंसी ज़्यादा है, लेकिन बालक यहाँ पे दस हज़ार छः सौ है, ठीक है। वैकेंसी आपकी तैंतालीस सौ के आसपास है, इसमें ई एस एम भी है, हाँ, फीमेल भी है, मेल भी है। तो इसमें से आप यदि देखेंगे तो कटअप को कहीं ना कहीं इफेक्ट करेगा। तो जो मैंने कटअप बताई है, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि अब मुझे, क्योंकि अभी जैसे ही डाटा है तो मेरे पास टाइम मिला, मैंने सोचा जल्दी से इसको रिलीज कर देते हैं। साथ ही साथ जैसे ही वीडियो बनाने वाला था तो CHSL की आगे, CHSL में भी देखा, मुझे लगा वैकेंसी इंक्रीज होगी, लेकिन वहाँ पर भी क्या देखने को मिला, डिक्रीज देखने को मिला, ठीक है। तो गाइज मैं खुद से दूँ कि उन बच्चों के लिए जिनका कि लग रहा था कि मेरा CHSL में सिलेक्शन हो जाएगी, जो बाउंड्री वाले बच्चे थे उनको, उनके लिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो गया। उसी तरह SSC CPO में भी, सीपीओ में भी दस हज़ार छः सौ बच्चे सेलेक्ट हो गए, अब जो बाउंड्री पे हैं उनके लिए दिक्कत हो गया। तो गाइज ये दोनों सैड न्यूज है। मैं देखो, चाहे वो गुड न्यूज हो चाहे वो सैड न्यूज हो, जो सच्चाई है उसको एक्सेप्ट करना पड़ता है। तो जो जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, और ऐसा है कि रिजल्ट भी आपका अब मैंने बताया था कि पंद्रह बीस अगस्त तक आएगा, तो लेकिन अब क्योंकि रीमेडिकल तेरह तेरह तारीख को ही मैंने जो वीडियो बनाई थी वो तेरह तेरह जून तक रीमेडिकल चली थी लास्ट, तो आज सात एक सप्ताह के आसपास हो गया, तो वो सारा जो भी उनके पास डाटा था उन्होंने एसएससी नोडल ऑफिसर को शेयर कर दिया है। तो अब रिजल्ट आने में मतलब देरी नहीं होगी, बस उनको पोस्ट प्रेफरेंस के बारे में देख, बच्चे को पोस्ट प्रेफरेंस चेक करेंगे और उसको उसके अनुसार से पोस्ट अलॉट करेंगे। तो कटअप कहीं ना कहीं थोड़ा सा कटअप तो बढ़ेगा, ये बात मुझे पता चल रहा है और आपको भी लग रहा होगा। तो गाइस जब एक बार बात कर लेते हैं कि आपकी रिजल्ट कब तक आएगी और कटअप में कितना मतलब कि कितना बढ़ने का चांस है, कटअप कितने बढ़ेंगे। तो देखो जो कटअप है और आपका रिजल्ट, ये दो चीज़ हम अभी बता दे रहे हैं आपको। रिजल्ट आपकी फर्स्ट वीक ऑफ, जो मैंने पहले बताया था, फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक आ जाएगी, ये बात तो तय है। लेकिन कटअप, कटअप में क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो कटअप में इफेक्ट पड़ेगा। कटअप में मैं बता रहा हूँ, कटअप में इफेक्ट जरूर पड़ेगा। अब आते हैं उस पर, कटअप पे। तो कटअप में बता दूं कि कटअप जो अब जनरल की कटअप, एक मिनट मैं इसको थोड़ा ये कर लूँ। देखो जो जनरल की कटअप है ना वो सबसे ज़्यादा बढ़ने वाली है। जो पिछले बार 284 गई थी ना, अब इसमें प्लस फाइव कर लो आप, प्लस फाइव कर लो तो वो कितने जगह 290 के अप्रोक्स बच्चे जो जनरल में हैं पूरी तरह से। यदि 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 ये डाटा जो मुझे प्राप्त हुई है यदि ये सही हुआ तो, अदरवाइज मुझे नहीं लगता ऐसा हुआ होगा, लेकिन 10,600 यदि ये डाटा जिन्होंने मुझे बताई है तो यदि ये सही है तो कटअप आपके हाई जाएंगे। जनरल की कटअप दो टू नाइन्टी हो जाएंगे सीआरपीएफ लास्ट पोस्ट के लिए, 290 हो जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद ओबीसी की बात कर लें, ओबीसी की बात कर लें तो उसकी कटअप जो है, ओबीसी की जो कटअप जाएगी, ओबीसी की कटअप जाएगी वो जाएगी 280 के आसपास, ठीक है। यदि ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस के अराउंड वो भी जाएगी आपकी 277। एससी एसटी की बात कर लें तो 240 के अराउंड इसकी कटअप जाएगी। इस बात को याद कर लीजिएगा आप, इस बात को ध्यान रखेंगे। यदि ये डाटा, डाटा सही हुआ तो एस टी एस सी में S C S two thirty के आसपास भी रहेगा तो मिल जाएगा, लेकिन जनरल ओबीसी और ई डब्ल्यू एस की कटअप के यदि ये डाटा सही हुई तो इतना ही जाएगी, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये सबके लिए शॉकिंग न्यूज है और धीरे धीरे आपको यूट्यूब पे पता ही चल जाएगा, ठीक है। धीरे धीरे जब कटअप बनेगा। और इस बार मुझे बहुत कोई पिछले बार बता रहे थे कि आपने इसका कॉपी किया उसका कॉपी किया, तो लो सबसे पहले मैंने बताया, आप सब मेरा कॉपी करेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। और एक चीज़, हाँ, अब, अब देखो जब जो भी रिजल्ट होगा मैं अपना भी रिजल्ट शेयर करूंगा आपको, चाहे वो हो चाहे अथवा ना हो, ठीक है। लेकिन आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें, एक कमेंट करें, क्या आपको लगता है कि ये 10,600 बच्चे जो एक न्यूज़ चल रही है कि 10,600 बच्चे फिट हुए हैं, ऐसा नहीं कि ये प्रेजेंट हुए हैं। हालांकि एक चीज़ और बताना आप लोग, एक चीज़ कमेंट में बताना, जरूर बताना, जल्दी बताना, और ये जरूर बताना आप लोग कि जो जिन्होंने जिन्होंने मतलब मेडिकल दिया है, ठीक है, उनके मतलब उनकी जो मेडिकल जिन्होंने दिया है, मेडिकल जिन्होंने दिया है तो उनकी जो है उनकी डेट, डेट मतलब जिस दिन आपकी थी वो, और कितने बच्चे प्रेजेंट, जैसे कि मेरे में 67 बच्चे प्रेजेंट थे 80 में, तो उस तरह से आप लिख देना और डेट जरूर लिख देना और कहाँ पे आपका मेडिकल हुआ था ये, ठीक है। और इसमें से यदि आपको पता हो कि मतलब कि जो मेडिकली फिट हुए हैं वो बच्चे कितने थे और अनफिट कितने थे, ये चीज़, ठीक है। तो मैं इससे एक अनुमानता पता चल जाए कि वो जो डाटा है वो सही है या, या फिर गलत है, ठीक है। क्योंकि आज तक के इतिहास में, सीपीओ के इतिहास में यार तिरसठ चौंसठ परसेंट बच्चे से ज़्यादा MEDICAL FIT हुए नहीं, यहाँ पे 73% यानी कि 10% का बच्चे का अंतर आ रहा है, तो मे बी इस बार थोड़ी चीटिंग हुई है तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। तो इस बात को जरूर बताना, ठीक है। चलो धन्यवाद, और आप लोग जो भी न्यूज़ है मैंने शेयर कर दिया आप लोग के साथ।
और जितनी जल्दी होगी मेडिकल रिजल्ट आएगी तो सबको कटअप पता ही चल जाएगी। और यदि ऐसा हुआ तो इस बार सबकी कटअप प्रिडिक्शन गलत होने वाली है, ये मैं पहले ही बता रहा हूँ। और लेकिन आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें और लाइक करें और शेयर भी कर दें, ये ज़्यादा लेटेस्ट न्यूज़ है। और दूसरी चीज़ कि आप ये चीज़ जरूर करें, फिट अनफिट यदि आप हैं और जहां आपका मेडिकल हुआ था, कितने बच्चे फिट हुए थे, किस डेट को हुए थे और कौन से सेंटर पे हुए थे, ये मुझे जरूर बताएं। चलिए, thank you so much. Hello guys, guys video बनाते ही एक uh, आपका एक खुशखबरी भी दे देता हूँ कि SSC CPO 2023 का NOTIFICATION OUT हो गया है, जो कि आपको बताया गया था कि 22 को आएगा, लेकिन अभी अभी जस्ट उसकी वैकेंसी भी आ गई और टोटल VACANCY आई है चौदह सत्रह सौ चौदह, ठीक है। और डीपीएसआई की वैकेंसी कम है। और पहली चीज़ कि इस बार सीआईएसएफ की वैकेंसी अच्छी खासी है, ठीक है। तो इस बार सीआईएसएफ में फाइट होने वाला है। डीपीएसआई में तो हर एक बार फाइट था, इस बार वैकेंसी भी कम है, तो इस बार सीआईएसएफ की वैकेंसी अच्छी खासी है। आप लोग देख लें, चौदह सत्रह सत्रह सौ चौदह वैकेंसी के आसपास है, ठीक है। तो आप इसको जरूर देखें, ठीक है। यदि आप बोलेंगे तो मैं एक बार दिखा दूं आपको, यदि नोटिफिकेशन ओपन हो रही होगी तो एक मिनट आपको मैं दिखाऊं कि ये है, ये zoom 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 zoom, हाँ ये देखिए, ये वैकेंसी आ चुकी है 22 को, एक मिनट, हाँ ये देखिए, ये है आपका, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि एस, एस टी का छः वैकेंसी है, एस सी का बारह वैकेंसी, ओबीसी का इक्कीस और यूआर का थर्टी नाइन वैकेंसी ओपन से है। किसमें? ये तुम्हारा, ये आपका है डीपीएसआई में। और यदि सीआईएसएफ की बात कर ले तो इस बार मेल की है दो सौ, दो सौ इकतीस वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस का छप्पन वैकेंसी और आपका क्या बोलते हैं, ये एससी का पचासी वैकेंसी, एसटी का बयालीस, ठीक है, और आपका ओबीसी का है एक सौ तिरपन और ईडब्ल्यूएस का है छप्पन वैकेंसी। और वहाँ पे डीपीएसआई में ईडब्ल्यूएस का इस बार दस वैकेंसी ओपन से। तो बस इतना जाने कि सी I S F और जो आप सी आर पी एफ की तो हर एक बार वैकेंसी रहती है तो है, लेकिन टोटल वैकेंसी आपकी मात्र चौदह सौ, ये सत्रह सौ चौदह वैकेंसी आई है। तो ये एक लेटेस्ट न्यूज़ था जो तो मैंने सोचा कि चलो इन्हीं में बता देते हैं। तो चलिए, एक खुशखबरी भी आ चुकी है। और हाँ, एक चीज़ और, बहुत सारे बोले थे क्या सिलेबस चेंज हुई है, तो सिलेबस चेंज नहीं हुई है, इस बात को आप याद रखेंगे, सिलेबस चेंज नहीं हुई है। सिलेबस जो पहले थी, जो पहले थी वही है, ठीक है। सिलेबस कोई चेंज नहीं हुआ है, सिलेबस जो थी वही है, ठीक है। आपका पचास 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 यानी दो सौ का आपका प्री होगा और दो सौ का इंग्लिश है, तो सिलेबस चेंज नहीं होगी। चलिए, thank you. और बाकी दो न्यूज़ सेट थी, तो एक न्यूज़ आपके लिए खुशखबरी है कि आप लोग लेटेस्ट जुड़ जाएं, जिसको लगता है कि मेरा इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, कट ऑफ हाई जाएगी क्योंकि दस हज़ार छः सौ बच्चे लगभग फिट हो चुके हैं। चलिए, thank you so much. और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आप कमेंट भी करें, और जो मैंने बताया है कि आपको कितना बच्चे प्रेजेंट हुए थे, कितने बच्चे कौन से सेंटर से आप एब्सेंट हुए, तो वो टोटल चीज़ करें और आपको जल्द ही बताऊँगा, फिर मिलूंगा। चलिए, thank you.